इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Budeste 0.5 मिलीग्राम Respules 2 मिलीलीटर का उपयोग अस्थमा के लक्षणों यानी कि घरघराहट और सांस की तकलीफ को रोकने के लिए किया जाता है। यह एक स्टेरॉइड है और इसे निवारक के रूप में जाना जाता है। आपको तेजी से काम करने वाला रिलीवर भी होना चाहिए क्योंकि यह दवा अस्थमा के दौरे को नहीं रोकेगी जो पहले ही शुरू हो चुका है। आपका डॉक्टर आपको बताएगा कि आपको कितनी बार Budeste 0.5 मिलीग्राम Respules 2 मिलीलीटर का उपयोग करने की आवश्यकता है। यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने अस्थमा को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करने के लिए आवश्यक न्यूनतम खुराक लें। इस दवा का प्रभाव कुछ दिनों के बाद ध्यान देने योग्य हो सकता है, लेकिन कुछ हफ्तों के बाद ही अधिकतम तक पहुंच जाएगा। प्रभावी होने के लिए इस दवा का नियमित रूप से उपयोग किया जाना चाहिए, इसलिए कोई लक्षण न होने पर भी इसे लेते रहें। किसी भी लक्षण का मतलब यह नहीं है कि दवा अपना काम कर रही है। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका अस्थमा खराब हो सकता है। इसका उपयोग अचानक अस्थमा के दौरे से राहत पाने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। यदि अस्थमा का दौरा पड़ता है तो अपने त्वरित राहत इन्हेलर रिलीवर का उपयोग करें। इस दवा से लाभ प्राप्त करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि आपको अपनी इन्हेलर तकनीक सही लगे, अन्यथा यह भी काम नहीं करेगी। सबसे आम दुष्प्रभाव गले में जलन, निगलने में कठिनाई और मुंह या गले में फंगल संक्रमण है। अगर आपको ये मिलते हैं तो इसे लेना बंद न करें, बल्कि अपने डॉक्टर से बात करें। आप अपने मुंह और गले को पानी से धोकर या अपने इन्हेलर का उपयोग करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके इन लक्षणों को रोकने में मदद कर सकते हैं। अन्य दुर्लभ दुष्प्रभाव हैं जो गंभीर हो सकते हैं। अगर आप उनके बारे में चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। सामान्य तौर पर आपको उन स्थितियों से बचने की कोशिश करनी चाहिए जो आपके अस्थमा को खराब करती हैं, आपके ट्रिगर और धूम्रपान न करने का प्रयास करें। Budeste 0.5 मिलीग्राम Respules 2 मिलीलीटर लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको तपेदिक, आपके मुंह या फेफड़ों में कोई संक्रमण या लीवर की बीमारी है। इसे लेते समय आपको संक्रमण होने का खतरा अधिक हो सकता है, इसलिए सर्दी और फ्लू वाले लोगों से दूर रहें। अगर आप लंबे समय तक Budeste 0.5 मिलीग्राम Respules 2 मिलीलीटर का इस्तेमाल करते हैं तो इससे हड्डियां कमज़ोर यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस और आपकी आंखों को नुकसान यानी कि ग्लूकोमा या मोतियाबिंद हो सकता है। आपको अस्थि घनत्व और आंखों के दबाव के लिए परीक्षणों की आवश्यकता हो सकती है। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से पूछें कि क्या यह दवा लेना सुरक्षित है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।